Guys welcome to FC मैं राजदीप और आप देख रहे हैं ये कैनन का पिक्समा जी 670 है। और जितना भी पिक्समा सीरीज़ का प्रिंटर है, सब में सेम ये प्रॉब्लम आता है। मैं आपको दिखा रहा हूँ कि इस प्रिंटर में क्या हो रहा है। इस प्रिंटर में जो आप देख रहे हैं, जो इंक का पाइप है, वो काफ़ी ब्लैंक हो गया है मतलब खाली हो गया, एयर ले लिया है। और आप क्लीनिंग मारते हैं, फिर भी ये ठीक नहीं हो रहा है। तो आप इसको कैसे इजी वे में खुद से ठीक कर सकते हैं बिना टेक्नीशियन को बुलाए हुए। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहें और आप इसमें इजी से सीख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इस कवर को डाउन कर लेते हैं और डाउन करने के बाद हम इस मशीन को पावर ऑन कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम पावर ऑन करेंगे, ठीक है। पावर पावर ऑन हो जाने के बाद ये जो सामने बटन दिख रहा है जिसमें पिचकस और पिलास का जो सिंबल है उसे हमें प्रेस करना है और एरो से आगे बढ़ना है, ठीक है। मेंटेनेंस में जाना है और फिर ओके दबाना है। फिर एरो से आगे बढ़ के हमें इसमें इंक फ्लश का ऑप्शन आएगा, इंक फ्लश, इसमें ओके करना है, ठीक है। इसमें ओके करने के बाद ये इंक लेवल के बारे में भी पूछ रहा है, तो इसमें भी ओके करना है, ठीक है। तो इसमें हम ओके कर देंगे। ओके करने के बाद इसमें यस और नो का ऑप्शन देगा, तो एरो से एस में जाके और फिर से हमें ओके करना है और फिर से एक बार एस में जाके फिर से ओके कर देना है। और ये नाइन मिनट का वेटिंग टाइम दिखाएगा और इस टाइप से मशीन आपका रोटेट करना चालू कर देगा, ठीक है। तो इस तरह रोटेट होने के बाद ये प्रेशर से इंक लेके जितना भी हमारा एयर है पाइप में, वो सारा एयर को निकाल के उसमें इंक को फिल कर देगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ, अभी कवर उठा के दिखाता हूँ कि किस तरह हमारा सारा एयर पाइप से निकल गया है और उसके जगह इंक फिल हो चुका है। ये देखिए, तो इस तरह से आप खुद से अपना जो इंक में, जो पाइप में एयर ले लिया है वो ठीक कर सकते हो। धन्यवाद।